वैशनव अपराद बन जाए तो क्या करें? मित्रों भक्ति में जीवन में ऐसा होता है कि कभी-कभी हमसे वैशनव अपराद, गुरु अपराद, धाम अपराद हो जाता है वैशनव अपराद होने से हम साधना सेवा ठीक से नहीं कर पाते अगर अपराद बन जाए तो क्या करें यहीं पोसेलों का सवाल है अज इसी टॉपिक को डीकोड करने कुछ करेंगे तो बिना किसी देरी की प्रिशुर करते हैं दोस्तों पूरे भारत में सरदन्द्रम का प्रसार करना यह हमारे मिशन है अगर आपको हमारे प्रैस अच्छे लगते हैं तो अब हमारे यूटुब चला गोजर स्सक्राइब कीजे और इस बेल आइकोन को प्रिस कीजे सादकों कभी कबार हमसे भक्तों की प्रती अपराद हो जाता है कभी किसी भग का अपमान कर दिया, कभी किसी सादक के बारे में गलस सोच लिया, किसी की निंदा कर दिया, किसी के परती अपशब्द बोल दिया, आधी कार्यों से वैशनों अपराद बन जाता है, वैशनों अपराद बनने से नामचप ठीक से नहीं होता, समसार सत्य दिखने लगता है अपोजिट जंडर की तरफ आकर्शन होने लगता है बुरे संगती मिलने लगती है और मन माया में फसने लगता है तो वैशनों अपराद को दूर कैसे किया जाए सादकों अगर आपसे वैशनों अपराद हो गया है तो आप पहले प्रभु के पाद जाएं और उनसे और क्षमा के लिए प्रात्ना करें तुसरा कार है है कि आपने जिस व्यक्ति के प्रती अपराद किया है उनसे जाके माफी माँगे अगर वो इनसान बहुत दूर रहता है तो आपने कॉल करके क्षमा की आचना करें सिर्फ वार्टसप पे स्वारी बोलने से काम नहीं मैं तो यही HO कि आप उनसे प्रत्यक्ष मिलें अपनी एगो को साइड में करें और सच्चे रुदय से उनसे माफी मांगें आपके माफी मांगने से वैष्णों अपरात कम होता जायेगा अगर आपने अहंकार में आकर उनसे माफी नहीं मांगी तो अपराद काफी दिनों तक आपकी उपर रहेगा और आपको परेशान करेगा अगर आपने गुरु के प्रती अपरात किया है तो गुरु से मिले और साश्टांग प्रणाम करने के बाद उनसे क्षमा की आचना करें और अपना अपरात को गोल करें गुरु जी आपको माफ कर देंगे अगर आपने न श्रीला परोपाजी को बहुत सताया और मंदर की मूर्तिय चुराने की कोशिश की अब क्योंकि उस विक्ती ने गुरु अपराद किया था तो विक्ती सुबह होने से पहले ही मर गया ऐसे वेशनों अपराद बड़ा भायानक होता है श्रीहरी अपने भक्तों से बहुत प्रेम करते हैं अगर कोई उनके भक्तों को सताता है तो उनकी खैर नहीं उसकी 21 पिडियों को श्रीहरी नरत में डाल देते हैं और वेशनों अपराद लग जाएगा हरी भक्त साधारन नहीं होते उनकी बहुत पड़ी महिमा होती है बले वो भार से साधारन दिखते हो परंदर से साधारन होते हैं हरी भक्तों से पंगा ना ले नहीं तो रास्ते पे तरड़ते वे नजर आओगे हरी भक्तों को नमस्कार करें और उनकी सेवा करें अगर आप कर दे ताशकले बस इतना ही हरे कृष्णा दोस्तों हम हमेशा स्वनादन धर्ण के बारे में ऐसे ही गुप्त न्यान हमेशा लाते रहेते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ तो आप कर सकते हैं आप इसे लाइक कीजिए आप इसे शेर कीजिए अपने दोस्तों आप को साथ में